हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूं। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 10.5 का क्वेश्चन नंबर वन है। ये पेज नंबर 184 से लिया गया है। इस video में हम इस क्वेश्चन को देखेंगे, लेकिन मेरा आपसे एक सलाह है, एक एडवाइस है। इस video को देखने से पहले आप एक थ्योरम, थ्योरम 10.8 को जा करके पढ़ लीजिए या फिर उसको खोल करके रख लीजिए ताकि आपको सही से समझ में आए। ये थ्योरम आपको पेज नंबर 180 पर मिल जाएगा। बिना थ्योरम 10.8 को समझे ये क्वेश्चन करना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। और अगर video अच्छा लगेगा तो video को लाइक जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज पूछ लीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मुश्किल से एक या दो सेकंड लगेगा। चलो फिर शुरू करते हैं। क्वेश्चन में हमसे बोला गया है इन फिगर 10.36, यही फिगर है 10.36 का, A B and C are their points on a circle with centre O such that angle BOC is equal to 30 degree। देखो ये हमारे पास है BOC जो कि हमें दिया गया है 30 degree and angle AOB is equal to 60 degree। ये हमारे पास AOB जो कि हमें दिया गया है 60 डिग्री, ठीक है। If D is a point on the circle other than the arc ABC, find angle ADC। तो ये कह रहे हैं कि अगर मान लो कोई पॉइंट D है तो यहाँ पर हमें बताना है कि एंगल ADC कितना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ गिवन। गिवन है हमारे पास angle BOC is equal to 30 degree, angle AOB is equal to 60 degree. तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, देन ये वाला जो एंगल है एंगल AOC इसको फाइंड कर सकते हैं। Angle AOC is equal to angle BOC plus angle AOB, ठीक है। अब देखो ये हमारे पास एंगल AOB है और ये BOC है, इन दोनों को जब ऐड कर देंगे तो इन दोनों का सम हमें मिल जाएगा एंगल AOC। तो ऐड करेंगे तो ऐड करेंगे 30 डिग्री प्लस 60 डिग्री और ये हो जाएगा हमारे पास angle AOC is equal to 90 degree. अब देखो जब यहां तक हमने फाइंड कर लिया तो अब हम देखेंगे आगे क्या होगा। देखो समझाता हूं मैं आपको। एंगल ADC जो होगा वो इक्वल टू होगा one by two angle AOC। अब क्यों होगा, बाय थ्योरम 10.8, ठीक है। ये थ्योरम 10.8 आपको पेज नंबर 180 पर मिल जाएगा। जिस जिसने थ्योरम 10.8 नहीं पढ़ा है वो जाकर के पढ़ लीजिए। अगर नहीं समझ में आता है तो मैंने वीडियो बना रखा है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर आई के आइकन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। देखो थ्योरम 10.8 ये कहता है कि सेंटर पर बनने वाला जो एंगल है वह सर्किल के किसी रिमेनिंग पार्ट पर बनने वाले एंगल का डबल होगा, ठीक है। यानी कि ये जो एंगल AOC सेंटर पे बन रहा है और ये जो ADC है ये रिमेनिंग पार्ट पे बन रहा है, तो angle AOC is equal to two into angle ADC, ठीक है। अब देखो अगर हमें ADC की वैल्यू फाइंड करनी है तो इसको इधर भेज देंगे, 2 को इंटू में है तो डिवाइड में चला जाएगा, means angle ADC is equal to one by two angle AOC, यानी कि ये हाफ हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर ये वाला एंगल डबल होगा तो ये वाला जो एंगल है ना इसका हाफ होगा, आधा होगा, ठीक है। तो वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ये चीज वही चीज है, तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं इसे हटा देता हूँ। अब देखो यहाँ पर मैं जब वैल्यू पुट करूंगा one by two, angle AOC की वैल्यू है 90 डिग्री, तो ये कट जाएगा और मिलेगा हमें 45, means angle ADC is equal to 45 degree. कितना? 45 डिग्री। तो यहाँ से हमारा आंसर कितना आ जाएगा, 45 डिग्री आ जाएगा। आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके इसको राइट डाउन कर लें या फिर स्क्रीनशॉट ले लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस क्वेश्चन में आपको कुछ भी समझ में आया होगा। अगर ये क्वेश्चन आपको जरा भी हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। हम मिलेंगे अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।